मेरे अजीज़ किसान भाइयों, उद्यमियों और विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं हूँ डॉक्टर विजय जोशी और बात कर रहा हूँ SV AQUAFARM CONSULTANT YouTube channel से। देखिए, जो मेरी पिछली वीडियो थी मुरेल के बारे में, वो बहुत लोगों ने देखी, बहुत लोगों ने सराहना की, बहुत लोगों ने कुछ क्वेश्चंस पूछे। तो अभी इसमें फिर से जो ज़्यादा से ज़्यादा शंका लोगों के है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। तो पहला तो बहुत सारे किसानों ने बताया है कि उनको जितना चाहिए उतना उत्पाद उत्पादन इस मछली का नहीं मिलता है, क्या करें? तो देखिए, इसके लिए हमें, मैं उनको बोलता हूँ कि ग्रेडिंग करना ज़रूरी है। ये जो मछली है मुरेल, ये अति मांसाहारी है और एक बड़ी मछली छोटी मछली को अपने ही प्रजाति के खा जाती है। मतलब एक ही तालाब में मुरैल मछली एक बड़ी हो गई, एक थोड़ी छोटी है, तो बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है। इसलिए उनको ग्रेडिंग करना आवश्यक है। इसलिए अपने पास अगर चार या पाँच छोटे-छोटे तालाब है, चार-चार गुंठे के, जो डायग्राम में बताया है, तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि एक जो बड़ी मछली है वो दूसरे तालाब में, दूसरे छोटे तालाब में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और वहाँ उसको खाना दे सकते हैं। फिर ऐसे स्थिति में छोटी मछली को खाना मिलना शुरू हो जाता है और वो भी बढ़ती है। तो ये एक है कि आपको ग्रेडिंग करना ज़रूरी है और आप वो सहजता से कर सकते हैं। ग्रेडिंग मतलब छोटे बड़े अलग करना। अच्छा, दूसरी बात आप कर सकते हैं कि जो बड़ी मछली है, क्योंकि देखिए कुछ मछली तो बहुत बड़ी हो जाती है, एक मछली समझो दो सौ ग्राम की है तो दूसरी तभी सात सौ ग्राम की भी होती है। तो ऐसी जो बड़ी मछली है, ये बड़ी मछली मार्केट में बेच डालो, आपको पैसा भी मिलेगा, पॉन्ड में का मछली भी कम हो जाएगी। और मछली चार सौ मछली प्रति चार गुंठा प्रति फोर थाउजेंड स्क्वायर फीट इतना ही रखो, ज़्यादा मत रखो। दूसरी बात, आपके खेत में कोई स्वैम्पी एरिया है जहाँ बाकी कोई मतलब पानी से हमेशा पानी रहता है, वहाँ पे थोड़ा सा कीचड़ रहता है और बाकी कोई भी क्रॉप आप ले नहीं सकते, तो ऐसी जगह पे आप मुरेल के तालाब बना सकते हो और वह जगह आप आपके उपयोग में ला सकते हो। यह अगर बातें की तो आपको, आपको जो है, अ, उसका उत्पादन ज़्यादा मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। एक बात हो गई। दूसरी बात, बहुत सारे मेरे न दोस्तों, मच, दोस्तों का सा क्वेश्चन है कि मार्केट रेट नहीं मिलता है, हम मछली बढ़ाते हैं लेकिन उसे मार्केट रेट नहीं मिलाता है। इसका कारण है कि बहुत सारे मेरे किसान भाई ये होलसेल में मछली बेच देते हैं और होलसेल में जो लेता है वो आपसे दो तीन सौ रुपये में लेगा और वहाँ मार्केट जाके पाँच सौ रुपये किलो बेचेगा। इसलिए आपको मार्केट में जाके मछली बेचना है, एक बात।
दूसरी बात, आपको उसका एडवर्टाइजिंग करना है, सोशल मीडिया है, व्हाट्सएप है, Facebook है, यूट्यूब है, सभी है, वहाँ पे आप आपकी मछली की एडवर्टाइज करो कि हमारे यहाँ बिल्कुल फ्रेश जिंदा मछली, मुरैल मछली आपको मिलेगी। ये अगर आप एडवर्टाइज करते हो तो आपके यहाँ आकर लोग मछली ले जाएंगे और उसे अच्छा रेट भी दे देंगे। तो ये आप कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी मछली निकालो, एक ही बार सब मछली अगर आप निकालते हैं तो उसको रेट नहीं मिलता है। तो ये हो गया मुरेल के बारे में। किताब के बारे में, मेरा जो किताब है मीठे जल में मछली पालन संपूर्ण मार्गदर्शिका, यह लोग तो ले रहे हैं लेकिन अभी भी कंफ्यूजन है कि किताब कैसे खरीदना है। तो फिर से एक बार मैं बोलता हूँ कि किताब खरीदने के लिए आप जी पे पर पेमेंट कर सकते हो, आप जो बोलते हैं फ़ोन पे पे कर सकते हो, या आपको क्यू आर कोड पे भी आप पेमेंट कर सकते हो। एक बात हो गई, बहुत सिंपल है, क्यू आर कोड पे या जी पे पे, यही नंबर है जी पे का, आप पेमेंट कर दो पाँच सौ रुपया। दूसरा पॉइंट, आपका पूरा एड्रेस, आपका नाम और पूरा एड्रेस विथ पिन कोड मुझे भेजो, तो तुरंत जब पैसे मिल जाएंगे तो आपका किताब डिस्पैच हो जाएगा और वह स्पीड पोस्ट से आएगा, क्योंकि मेरे बहुत सारे किसान मित्र देहात में रहते हैं, विलेज में रहते हैं, जहां कोई कुरियर अपनी सर्विस नहीं देता है, इसलिए speed post is most reliable है। और फिर भी अगर आपको डाउट है तो nine four two three two nine one four three four पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नमस्ते। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्रिप्शन नहीं, सब्सक्राइब नहीं है तो हो जाओ, और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को यह वीडियो शेयर करो।